नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, जब से आर्टिकल 370 को इनइफेक्टिव बनाया गया है जम्मू एंड Kashmir में, तब से लेके पाकिस्तान पूरे वर्ल्ड में एक नरेटिव बनाने की कोशिश कर रहा है कि Kashmir में ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है। बड़े बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस की जब मीटिंग ऑर्गेनाइज होती है तो पाकिस्तान इस इशू को रेज करने की कोशिश करता है। इवन पाकिस्तान के जो लीडर्स हैं वो खास करके वेस्टर्न कंट्रीज के न्यूज़पेपर्स को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वर्ल्ड में ऐसा नरेटिव बने कि Kashmir में ज़्यादती हो रही है लोगों पर। तो पाकिस्तान के इस नरेटिव को काउंटर करना जरूरी था। इसी वजह से इंडिया में यूरोपियन यूनियन के कुछ एमपीज को इनवाइट किया गया ताकि वो Kashmir में जाएं, वो जाकर देखें Kashmir में ग्राउंड लेवल पर क्या कुछ हो रहा है, ताकि पाकिस्तान का जो नरेटिव है उसका जवाब दिया जा सके और वर्ल्ड को बताया जा सके इंडिया में सिचुएशन उतनी खराब नहीं है जितना कि पाकिस्तान के द्वारा बताया जा रहा है। आर्टिकल में देखो ये कहा जाता है, लेकिन इंडिया का ये जो मूव था कि यूरोपियन यूनियन के कुछ एमपीज की विजिट को फैसिलिटेट करवाना Kashmir में, ये मूव बैकफायर कर गया। इसमें काफ़ी सारी कमियां थीं और काफ़ी बड़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई। सबसे पहला तो क्वेश्चन ये उठता है, यूरोपियन यूनियन के एमपीज को किसके द्वारा इनवाइट किया गया? भारत सरकार ने मना कर दिया है, मतलब जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है उन्होंने मना कर दिया है कि हमने उनकी विजिट को फैसिलिटेट नहीं करवाया है। और इवन यूरोपियन यूनियन ने भी ये कह दिया है कि हमारे जो एमपीज गए हैं Kashmir में वो अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी के हिसाब से गए हैं, ये एक ऑफिशियल विजिट नहीं थी। तो क्वेश्चन ये उठता है कि किसने यूरोपियन यूनियन की एमपीज की विजिट को फैसिलिटेट करवाया Kashmir में? एक मादी शर्मा का नाम इमर्ज होकर आया है। मादी शर्मा देखो भारतीय मूल की ब्रिटिश नागरिक हैं जो ब्रुसेल्स में रहती हैं। इनके द्वारा एक एनजीओ चलाया जाता है जिसका नाम है women economic and social think tank. ये मादी शर्मा अपने आप को इंटरनेशनल बिजनेस ब्रोकर बताती हैं। इन्होंने देखो यूरोपियन यूनियन के काफ़ी सारे एमपीज को एक लेटर लिखा, इनविटेशन दिया Kashmir में विजिट करने के लिए। और लेटर में यह भी लिखा गया था कि प्रधानमंत्री मोदी आप जैसे इन्फ्लुएंसर्स के साथ मिलना पसंद करेंगे। अब देखो एक बड़ा कंसर्न यहाँ पे ये रेज होता है मादी शर्मा अपने लेटर में प्रधानमंत्री के बिहाफ से ये लिखती हैं कि प्रधानमंत्री मोदी आपसे मिलना पसंद करेंगे और बाद में मुलाकात हो भी जाती है इन एमपीज की प्रधानमंत्री मोदी के साथ। ना सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी के साथ बल्कि एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के साथ, अजीत डोभाल के साथ, उपराष्ट्रपति के साथ, हमारे देश में हाई डिग्निटरीज के साथ इन एमपीज की मुलाकात होती है। तो कहीं ना कहीं ऐसा प्रतीत होता है ये जो मादी शर्मा थी या फिर इनका जो एनजीओ है वो भारत सरकार के फ्रंट के तौर पे काम कर रहा था, तभी तो इतने बड़े लोगों के साथ मुलाकात हो पाई इन एमपीज की और ये लेटर में लिख पाई कि प्रधानमंत्री मोदी आपसे मिलना पसंद करेंगे। दूसरी तरफ सरकार ने साफ तौर पे इनकार कर दिया है कि हमने इन एमपीज को इनवाइट किया था। ये तो देखो कंट्रोवर्सी का पहला पॉइंट है। अब दूसरा पॉइंट कंट्रोवर्सी का ये है, अभी तक देखो हमारे देश में जो अपोजिशन के लीडर्स हैं जैसे राहुल गांधी या फिर गुलाम नबी आज़ाद, इनको अलाउ नहीं किया गया है कश्मीर में विजिट करने के लिए। तो मतलब ये आयरनी है, हमारा देश दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र देश है और उसमें फॉरेन कंट्रीज़ के एमपीज की विजिट हम करवाते हैं कश्मीर में, लेकिन हमारी अपोजिशन के जो एमपीज हैं वो अभी फ़िलहाल विजिट नहीं कर पाए हैं कश्मीर में। आर्टिकल में तीसरा पॉइंट ये कहा जाता है, देखो ये जो एमपीज इनवाइट किए गए थे जिन्होंने विजिट किया अभी कश्मीर में, ये हमें देखना होगा कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी से संबंध रखते हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, आप समझ जाओगे कि यूरोपियन यूनियन में किस प्रकार की पॉलिटिकल पार्टी से ये संबंध रखते हैं। जैसे देखो हमारे देश में जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो कौन सी हैं, बीजेपी, कांग्रेस हैं। दूसरी तरफ ओवैसी की जो पार्टी है उस पार्टी को शायद आप मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी नहीं कहोगे। उसी प्रकार से यूरोपियन यूनियन की जो माइनॉरिटी वॉइस है, मतलब ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज जिनके ज़्यादा एमपी नहीं हैं, उनको इनवाइट किया गया है और वो एमपीज देखो राइट विंग पॉलिटिकल पार्टीज के हैं, मतलब उनके जो व्यू हैं सिक्योरिटी के बारे में वो सबको पता है और उनका जो स्टैंड है वो एंटी इमिग्रेशन है। अगर सीधे सीधे शब्दों में कहें जो आर्टिकल कहना चाहता है, एंटी मुस्लिम स्टैंड है उन एमपीज का जिनको इनवाइट किया गया है कश्मीर में विजिट करने के लिए। नेक्स्ट पॉइंट अब ये आता है, देखो यूरोपियन यूनियन के एमपीज ने कश्मीर में विजिट किया, विजिट पर काफी ज्यादा खर्च भी आया है। तो क्वेश्चन ये उठता है कि पैसा किसके द्वारा दिया गया इस विजिट को स्पॉन्सर करवाने के लिए। न्यूज़पेपर रिपोर्ट कर रहे हैं, एक इंस्टीट्यूट है Delhi based, International Institute for the Non Aligned Studies IINS।
इसके द्वारा यूरोपियन यूनियन के एमपीज की विजिट को स्पॉन्सर किया गया, लेकिन जब इस इंस्टीट्यूट पर विजिट किया गया रिपोर्टर्स के द्वारा तो इस इंस्टीट्यूट के गेट्स पर ताले लगे थे, कोई भी नहीं था इस इंस्टीट्यूट के अंदर। तो क्वेश्चन उठता है कि इस इंस्टीट्यूट को पैसा किसके द्वारा दिया गया ताकि यूरोपियन यूनियन के एमपीज की विजिट को स्पॉन्सर करवाया जा सके Kashmir में। और मादी शर्मा जिनका नाम आ रहा है, जिन्होंने लेटर लिखा था यूरोपियन यूनियन के एमपीज को, मादी शर्मा इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल कैसे हो गई कि वो इतने बड़े लेवल पर भारत सरकार की तरफ से इनडायरेक्टली ऑपरेट कर रही हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आर्टिकल में ये बोला जाता है कि देखो, यूरोपियन यूनियन के एमपीज का दल जो Kashmir में गया विजिट करने के लिए, उनसे काफ़ी सारे Kashmir के डेलीगेशंस ने मुलाकात की, लेकिन जो बोट ओनर्स हैं उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। और इसके अलावा Kashmir के chamber of commerce and industry के रिप्रेजेंटेटिव्स की मुलाकात नहीं करवाई गई, टॉप पॉलिटिशियंस ने मुलाकात नहीं की यूरोपियन यूनियन के एमपीज के दल से। और जब देखो मुलाकात की गई विभिन्न डेलीगेशंस के द्वारा, उस मुलाकात को भी एक प्रकार से मैनिपुलेट किया गया। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर एक बिजनेसमैन बताना चाह रहे थे कि स्पेशल स्टेटस हटाने की वजह से क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं Kashmir में, तो वहाँ पर जो सरकार के ऑफिशियल्स थे उन्होंने टॉपिक को चेंज करने की बात कही, यानी मुलाकात को काफ़ी हद तक मैनिपुलेट किया गया। और उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आर्टिकल में ये बोला जाता है, इवन देखो विजिट के दौरान आतंकवादियों ने Kashmir में पाँच निर्दोष मजदूरों की हत्या कर दी जो वेस्ट बंगाल से थे। और कुछ न्यूज़पेपर्स ने यह भी रिपोर्ट किया कि बड़े स्केल पर स्टोन पेल्टिंग हुई थी इन यूरोपियन यूनियन के एमपीज के विजिट के दौरान। लास्ट पॉइंट आर्टिकल में ये बोला जाता है, जब देखो यूरोपियन यूनियन के एमपीज की ये विजिट खत्म हुई तो प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सभी एमपीज ने पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन जिन्होंने पार्टिसिपेट किया उन्होंने ये कहा कि टेररिज्म पर वो इंडिया के रुख का समर्थन करते हैं। उनका कहना था कि हमारा इंडिया की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन कुछ एमपीज का ये स्टैंड था कि सरकार को अपोजिशन पार्टीज के एमपीज को भी अलाउ करना चाहिए Kashmir में विजिट करने के लिए। और एक एमपी ने तो ये भी कह दिया कि इंडिया को पाकिस्तान से बात करनी चाहिए और यूरोपियन यूनियन जो है वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच मीडिएशन करवा सकता है। तो ये चीज़ें जो थी वो देखो सरकार के स्टैंड के अगेंस्ट थी। सरकार आपको पता है कभी भी मीडिएशन की बात नहीं करती है इंडिया और पाकिस्तान के बीच। इंडिया का कहना है जो भी इश्यूज हैं बायलेटरल हैं, थर्ड पार्टी मीडिएशन हम नहीं चाहते हैं। तो कुल मिला के इन सभी पॉइंट्स की सहायता से राइटर एक बात ये बोलना चाहते हैं कि पाकिस्तान के नरेटिव को काउंटर करने के लिए यूरोपियन यूनियन के एमपीज की ये जो विजिट हुई ये देखो बैकफायर कर गई। मतलब, मतलब जितना सरकार ने सोचा था इस विजिट से फायदा होगा उतना फायदा नहीं हुआ, बल्कि नुकसान ज़्यादा हो गया।
तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल फ्री ट्रेड से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये आर्टिकल लिखा गया है प्रशांत पेरुमल के द्वारा। देखो, पिछले कुछ महीनों में विभिन्न देशों ने फ्री ट्रेड को इग्नोर करते हुए प्रोटेक्शनिज्म पर ज़्यादा फोकस किया है, जिसका सबसे ज्वलंत उदाहरण है यूएसए और चाइना के बीच चलने वाला ट्रेड वॉर। प्रोटेक्शनिज्म का क्या मतलब है? फॉर एग्जाम्पल दो देश हैं, चाइना और यूएसए। अगर देखो यूएसए चाइना से इंपोर्ट होने वाले माल पर टैक्स को इंक्रीज कर देता है, टैरिफ को इंक्रीज कर देता है, ताकि चाइना का माल यूएसए में महँगा बिके और यूएसए का जो माल है, मतलब यूएसए की डोमेस्टिक कंपनीज के द्वारा, इंडस्ट्रीज के द्वारा जो माल प्रोड्यूस किया जाता है वो सस्ता होगा और ज़्यादा कॉम्पिटिटिव होगा, वो माल ज़्यादा बिके। तो अगर यूएसए के द्वारा इस प्रकार की पॉलिसी अपनाई जाती है अपनी डोमेस्टिक कंपनीज को, डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्ट करने के लिए, उनको फायदा पहुंचाने के लिए, तो इस पॉलिसी को कहा जाता है प्रोटेक्शनिज्म। यूएसए का देखो ये कहना है, चाइना जो है वो अपने माल को एक प्रकार से डंप कर देता है यूएसए में। चाइना अपनी कंपनीज को, अपनी जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको काफ़ी सारी सब्सिडी प्रोवाइड करता है ताकि चाइना का जो माल है वो सस्ता हो और उसे आसानी में, आसानी से यूएसए में एक्सपोर्ट किया जा सके। और इसके अलावा अपने एक्सपोर्ट को बूस्ट करने के लिए चाइना अपनी करेंसी युआन को भी डिवैल्यूएट करके रखता है ताकि चाइना का माल दूसरे देशों में ज़्यादा बिके। तो चाइना के माल का सामना करने के लिए डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को प्रोटेक्ट करना जरूरी है। इसी वजह से हम चाइना से इंपोर्ट होने वाले माल पर अपने टैरिफ को इंक्रीज करते हैं, टैक्स को ज़्यादा लगाते हैं ताकि चाइना का जो माल है वो यूएसए में ज़्यादा कॉम्पिटिटिव ना हो, ज़्यादा ना बिके। दूसरी तरफ चाइना का ये बोलना है, अगर देखो यूएसए हमारे माल पर टैरिफ लगाएगा तो हम भी यूएसए के माल पर टैरिफ लगाएँगे, हम भी ये इंश्योर करेंगे कि यूएसए का जो माल है वो चाइना में ना बिके। लेकिन देखो इस थ्योरी में काफ़ी सारी कमियाँ हैं, ऐसा आर्टिकल में बोला जाता है। सबसे बड़ी कमी तो देखो ये है, जब विभिन्न देश प्रोटेक्शनिज्म की पॉलिसी को अपनाते हैं तो वो सिर्फ प्रोड्यूसर्स के हित को देखते हैं। यूएसए का कहना है कि हम डोमेस्टिक कंपनीज को, डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, जबकि चाइना का भी यही कहना है। लेकिन यूएसए की सरकार ये नहीं सोचती कि चाइना अगर सस्ता माल यूएसए में एक्सपोर्ट करता है तो इससे यूएसए के जो कंज्यूमर्स हैं, ग्राहक हैं, उनको भी तो फायदा हो रहा है ना, उनको सस्ता माल मिल रहा है। जबकि अगर यूएसए प्रोटेक्शनिज्म की पॉलिसी अपनाता है तो यूएसए के अंदर जो कस्टमर्स हैं उनको नुकसान हो रहा है, क्योंकि चाइना से इंपोर्ट होने वाले माल पर टैक्स को इंक्रीज कर दिया गया है और अब वो माल यूएसए में नहीं बिक पा रहा है तो कस्टमर्स को सस्ता माल नहीं मिल पा रहा है। तो कहने का मतलब ये है, फ्री ट्रेड को जब इग्नोर किया जाता है विभिन्न देशों के द्वारा और प्रोटेक्शनिज्म को अपनाया जाता है तो इससे कंज्यूमर्स को नुकसान होता है, क्योंकि कंज्यूमर्स को सस्ता माल नहीं मिल पाता है। दूसरा देखो, यूएसए की सरकार का ये बोलना कि चाइना जैसे देश जो हैं वो अपने डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को बहुत ज़्यादा सब्सिडी देते हैं। तो आर्टिकल में कहा जाता है बल्कि यूएसए को तो इससे खुश होना चाहिए, क्योंकि यूएसए के जो कस्टमर्स हैं उनको चाइना की सब्सिडी का फायदा हो रहा है एक प्रकार से, उनको तो सस्ता माल बिक मिल रहा है ना, तो फिर यूएसए को घबराने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद देखो एक बात आर्टिकल में यह बोली जाती है कि बार बार यूएसए ये बोलता है कि ट्रेड डेफिसिट चाइना से ट्रेड में हमारा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो ट्रेड डेफिसिट के बढ़ने से इसका मतलब ये नहीं है कि यूएसए की जो वेल्थ है वो कम हो रही है या फिर यूएसए को नुकसान हो रहा है। ट्रेड डेफिसिट इन सब चीज़ों को नहीं शो करता है। ट्रेड डेफिसिट सिर्फ ये बताता है कि यूएसए में चाइना के किन गुड्स को पसंद किया जाता है जिनका ट्रेड यूएसए के साथ ज़्यादा होता है और कौन से आइटम्स को पसंद नहीं किया जाता है। सिर्फ ट्रेड डेफिसिट का इतना बताना होता है। Trade deficit profit and loss को रिप्रेजेंट नहीं करता है। अगर हमारा ट्रेड डेफिसिट ज़्यादा है चाइना के साथ, इसका मतलब ये नहीं है कि हम चाइना के साथ घाटे में हैं और चाइना हमारे साथ फायदे में है, इंडिया की जो वेल्थ है वो कम हो रही है, ऐसा राइटर का व्यू है। और चाइना का भी देखो तर्क गलत है कि हम यूनिलेटरली कैसे यूएसए के माल को इंपोर्ट कर लें अगर यूएसए हमारे माल को इंपोर्ट करने के लिए तैयार नहीं है। हांगकांग और सिंगापुर का एग्जाम्पल दिया जाता है राइटर के द्वारा। हांगकांग और सिंगापुर जो हैं ये दो, इन दोनों देशों ने फ्री ट्रेड को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया है पिछले कुछ सालों में और जिसका फायदा हांगकांग और सिंगापुर को बहुत ज़्यादा हुआ है। हांगकांग और सिंगापुर इन चीज़ों में विश्वास नहीं करते हैं कि दूसरा देश हमारे माल पर टैक्स ज़्यादा लगा रहा है या फिर कम लगा रहा है। हांगकांग और सिंगापुर प्रोटेक्शनिज्म की पॉलिसी को नहीं अपनाते हैं और इसी वजह से प्रॉस्पर्टी काफ़ी ज़्यादा है हांगकांग और सिंगापुर में, क्योंकि ये दोनों देश फ्री ट्रेड में विश्वास रखते हैं। तो कुल मिला के देखो पूरे आर्टिकल का कहने का एसेंस ये है, विभिन्न देशों को प्रोटेक्शनिज्म की पॉलिसी को नहीं अपनाना चाहिए, फ्री ट्रेड की पॉलिसी को अपनाना चाहिए। इससे पूरे वर्ल्ड में फ्री ट्रेड इंक्रीज होगा, ग्लोबल ट्रेड इंक्रीज होगा और पूरे वर्ल्ड में इकोनॉमिक एक्टिविटीज ज़्यादा होंगी, ग्लोबल इकोनॉमी तेजी से आगे बढ़ेगी और प्रॉस्पर्टी आएगी पूरे वर्ल्ड में।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.